हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे कक्षा थ्री की हिंदी की किताब रिमझिम का पार्ट छः Humse Sab Kahte के प्रश्न उत्तर। तो बच्चों देखते हैं प्रश्न नंबर वन। अम्मा, पापा, भैया, दीदी सभी बड़ों का बच्चों पर बस चलता है, तुम्हारा किस किस पर बस चलता है? तो इसका उत्तर है हमारा बस केवल अपनी ही चीज़ों पर चलता है, जैसे खिलौने, किताबें आदि, जिनको तोड़ा फोड़ा जा सकता है। प्रश्न दो है, तुम्हारे घर में तुम्हें कौन-कौन टोकता रहता है? तो इसका उत्तर है घर में सभी बड़े हमें टोकते हैं, बैठने, खेलने, जाने आने, गंदगी फैलाने आदि बातों पर हमें बार-बार टोकते हैं। तो बच्चों अगला प्रश्न देखते हैं, किन किन बातों पर तुम्हें अक्सर टोका जाता है? तो इसका उत्तर है हमें निम्नलिखित बातों पर टोका जाता है, जिद करने पर, लड़ाई करने पर, चिल्लाने पर, खाना समय पर न खाने पर, गंदगी फैलाने पर, रोने आदि पर। अगला प्रश्न है बच्चों, अगर तुम्हें इस कविता का नाम बदलने को कहें तो तुम क्या नाम दोगे? तो इसका उत्तर है अंतर क्यों या बच्चे की व्यथा। अगला प्रश्न है बच्चों, पाठशाला में और घर में तुम्हें क्या-क्या करने के लिए कहा जाता है और क्या-क्या करने के लिए मना किया जाता है? नीचे वाली तालिका में लिखो। तो इसका उत्तर है बच्चों, करने के लिए यहाँ लिखना है और ना करने के लिए यहाँ पे। अध्यापिका द्वारा दिया गया गृह कार्य करो, घर साफ रखो, मैदान व पार्क में जाकर खेलो, स्कूलों के नियमों का पालन करो। और ना करने के लिए जो कहा जाता है, गंदगी और कागज इधर उधर मत फेंको, दीवारों और टेबल पर मत लिखो, पार्क में फूल मत तोड़ो और शोर मत मचाओ। अब देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न, सूरज चांद की रोशनी को भगा देता है, इनमें कौन ताकतवर है? तो इसका उत्तर है बच्चों, इन सब में सूरज ज़्यादा ताकतवर है क्योंकि वह हम सबको रोशनी देता है। अगला प्रश्न है बच्चों, बादल सूरज की रोशनी को भगा देता है, इनमें कौन ताकतवर है? तो इसका उत्तर है बादल सूरज को छुपा लेता है। बच्चों अब देखते हैं अगला प्रश्न, हवा बादल को भगा देती है, बताओ कौन किससे ज़्यादा ताकतवर है? तो इसका उत्तर है सूरज चांद की रोशनी को भगा देता है, इसीलिए सूरज चांद से अधिक ताकतवर है। बादल सूरज की रोशनी को भगा देता है, इसलिए बादल सूरज से अधिक ताकतवर है। हवा बादल को भगा देती है, इसलिए हवा इन सबसे अधिक ताकतवर है। बच्चों अब देखते हैं प्रश्न अगला, सालू को बहुत सी चीज़ों के नाम आते हैं, उसने नामों को लिख लिख कर पट्टी भर ली, वे नाम मैंने नीचे लिख दिए हैं। शक्कर, कबड्डी, पपीता, मार कुटाई, लोमड़ी, गुलाब जामुन, शेर, ककड़ी, शतरंज, बल्ला, मगर, लड्डू, गाय, बेर, पेड़ा, बकरी, गिल्ली, कबूतर, पतंग, मसाला, लट्टू, तोता, सहतूत, चटनी।
अब सालू यह सोच रही है कि किस नाम को किस खाने में लिखना है, क्या तुम उसकी मदद कर सकती हो? उत्तर, तो अब हमें कैसे खाने बनाने हैं? जानवर या पक्षी हैं उसका एक अलग खाना बनाना है, खाने पीने के सामान इस खाने में लिखने हैं, खेल का नाम या सामान इस खाने में। तो हमें और अक्षर जो हैं वो लिखने, अक्षर का खाना यहाँ बनाना है। तो हमें चार खाने बनाने हैं। तो बकरी, वैसे बकरी, बत्तख, खाने पीने के सामान क्या है? बेर, बेल, बर्फी, बल्ला, बॉल, वॉलीबॉल। अगला है मैं से शुरू होने वाले मगरमच्छ, मछली, मैना, खाने पीने का सामान मलाई, मसाला, मक्खन और खेल का नाम या सामान मल्लयुद्ध, मलखम। अगला है कैसे शुरू होने वाले जानवर या पक्षी कबूतर, खाने पीने का सामान ककड़ी, करेला, किशमिश, खेल का नाम या सामान कैरम, क्रिकेट। ले से शुरू होने वाले जानवर लोमड़ी, खाने पीने का सामान लड्डू और खेल का नाम लट्टू। जानवर है पैसे पांडा, खाने पीने का सामान पपीता, पेड़ा और खेल का नाम या सामान पतंग। गै से शुरू होने वाला जानवर गाय, खाने पीने का सामान गुलाब जामुन और खेल का नाम या सामान गिल्ली डंडा। से से शुरू होने वाला शेर, खाने पीने का सामान क्या है? से से शक्कर या शरीफा, खेल का नाम है शतरंज। अब देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न। ऐसे ही खेल तुम और अक्षरों के साथ खेल सकते हो। अलग तरह के खाने भी बना सकते हो, जैसे टे से शुरू होने वाली गोलियां, लाल चीज। अब हर एक खाने के नाम वर्णमाला के हिसाब से क्रम में लगाओ। तो अब कैसे लगाने हैं देखते हैं। जानवर या पक्षी कबूतर, गाय, तोता, पांडा, बकरी, मगर, लोमड़ी, शेर। अभी हमने क्रम से लगाए, पहले के आता है, फिर गे, उसके बाद ते, ठीक है। अब आगे हैं खाने पीने का सामान। ककड़ी, गुलाब जामुन, चटनी, पपीता, पेड़ा, बेर, मसाला, लड्डू, शक्कर, सहतूत। खेल का नाम या सामान है कबड्डी, गिल्ली, पतंग, बल्ला, लट्टू, शतरंज। अब देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न। Humse Sab Kahte कविता में जिन लोगों, चीज़ों और जगहों के नाम आए हैं उन्हें नीचे दी गई तालिका में लिखो। तो इस कविता में कौन-कौन लोग हैं, कौन-कौन सी चीज़ों के नाम लिए गए हैं और कौन-कौन सी जगह। लोग हैं भैया, अम्मा, चांद, पापा, बादल, सूर्य, हवा, हम सबका। और चीज़ क्या है? खिलौने। जगह है यहाँ, अंदर, घर भर, बाहर। तो बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर करें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।